Next question. Uh, question says a simple pendulum oscillates in air with time period t and amplitude A. सवाल है as the time passes, uh, T and A both decreases, T increases, A is constant, T increases, A decreases, T decreases, A is constant. Again, इस सवाल में ऐसा कहीं दिया नहीं है, लेकिन चार ऑप्शन देख के, सिचुएशन देख के हम बता सकते हैं कि ये डैम्प मोशन का सवाल है। यहाँ पे आपका जो, अ, सिंपल हार्मोनिक मोशन हो रहा है, ये आपका जो पेंडुलम है, अ, वो ऐसे आपकी मीन पोजीशन थी, इस मीन पोजीशन के अबाउट ये ऐसे ऐसे आपका, अ, टाइम पीरियड, अ, अ, टी से और एम्पलीट्यूड ए से मान लीजिए सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहा है। नाउ सवाल ये है कि जैसे जैसे टाइम पास होएगा, जैसे जैसे, अ, like for a long period of time, so say for example अगर हम, अ, एस एच एम की बात करें, ये आपका मान लीजिए सिंपल पेंडुलम है, ये अगर ऐसे ऑसिलेट कर रहा है तो जैसे जैसे टाइम यहाँ पे पास होएगा, जैसे जैसे, अ, after a long long time इसका एम्पलीट्यूड जो है वो डिक्रीज हो जाएगा। तो इसका एम्पलीट्यूड जो शुरू में यहाँ से यहाँ तक जा रहा था वो धीरे धीरे यहाँ ऐसे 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 होके और बाद में तो ये जो आपका मोशन है वो बिल्कुल ऐसा है, वो बहुत ही स्मॉल एम्पलीट्यूड के साथ हो जाएगा और eventually this amplitude will die down. तो ऐसे केस में ए विल डिक्रीज। नाउ उस केस में आपका टाइम पीरियड जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। टाइम पीरियड होता है आपका मीन पोजीशन से जाके इस एक्सट्रीम पे वापस आके फिर एक्सट्रीम पे जाके वापस आने का टाइम। तो वो क्योंकि आपका एम्पलीट्यूड डिक्रीज हो रहा है, यहाँ पे आपका टाइम पीरियड इंक्रीज हो जाएगा and hence we can say option number C would be the right answer.